नमस्कार, मैं हूं रवि सक्सेना और आप मेरे साथ देख रहे हैं Ruhelkhand Samachar। इस समय उत्तर प्रदेश में एक ऐसा मामला सामने आ रहा है जहां अवैध खनन को लेकर उत्तर प्रदेश की योगी सरकार बहुत ज़्यादा सख्त है। वहीं High Court भी इस मामले को गंभीरता से ले रही है। लेकिन रामपुर में खनन माफिया बढ़े या उत्तर प्रदेश सरकार, ये बात इसलिए कहना पड़ रही है कि खनन माफियाओं की शिकायत करने पर एक जिला पंचायत सदस्य को खनन माफियाओं ने खुलेआम धमकी दी है, जिसका video viral हो रहा है। बहरहाल इस खनन माफिया की शिकायत के बाद खनन माफियाओं के हौसले काफ़ी बुलंद हैं। देखने की बात यह है कि उत्तर प्रदेश की योगी सरकार बड़ी है या खनन माफिया। देखिएगा इस रिपोर्ट को। दरअसल अवैध खनन माफियाओं की शिकायत जिला पंचायत सदस्य मुस्तफा हुसैन ने प्रशासन से की थी और उत्तर प्रदेश के अंदर योगी सरकार अवैध खनन को लेकर सख्त है, तो वहीं रामपुर में खुलेआम खनन का कारोबार फल फूल रहा है। इसकी शिकायत जिला पंचायत सदस्य मुस्तफा हुसैन ने उच्च अधिकारियों से की, बाकायदा उसके सबूत भी दिए। फिर क्या हुआ ये आप खुद देख लेंगे, जो वीडियो बहुत तेजी से रामपुर।
तो गाड़ी चलना बंद करवाओगे क्या? काम बंद करवाओगे?
क्यों, क्या हो गया?
मैं पूछ रहा हूँ काम मेरा चल रहा है, तुम वीडियो डाल रहे हो आईजीएम को, तो बंद करवाओगे? अरे तुम चुप जाओ यार, तुम चुप जाओ, तुम बंद करवाओगे काम ना?
तुम ताव डालो मुझ पर, क्या कर रहे हो?
तुम तो पूछ रहा हूँ बंद कराओगे तो तुम क्या मतलब बंद कराओगे काम?
नहीं, तुम मुझे ताव डालो क्या कर रहे हो? हैं? हम क्यों बंद हमें कहते तुम्हारा काम है, हमें हमें कहते तुम्हारा काम हैगा।
बंद कराओगे? अरे तो तुम मतलब बंद वीडियो डाल रहे हो? हाँ मेरा काम है, हाँ मेरा है काम, बताओ तो ताव के डाल रहे हो तुम पे, तो तुम बंद कराओगे क्या?
तो ये बताओ तुम्हारा काम है, हमने तुम्हारा काम कोई मना करा तो बताओ। तो क्या ताव डालो? हैं?
तुम बंद कराओगे?
बंद बंद भी करा देंगे, बंद भी करा देंगे, करा देंगे बंद, करा देंगे बंद।
हैं तो कराओ फिर, चलो कराओ बंद, चलो कराइयो।
चलो अगर तुम बहस वाले हो तो बंद भी करा देंगे।
तो तुम फालतू की बात ही करो यार,
तुम फालतू बात कर रहे हो, ऊंचे वाली बात मत करना मुझसे। तुम तुम मत, मत करना, तुम नहीं कर पाओगे काम, मिट्टी का काम इतना नहीं कर पाओगे रामपुर जिले तुम।
तुम तुम मुझसे भी ऊंची बात मुस्तफा भाई, मुस्तफा भाई, अरे मुस्तफा भाई तुम क्या हो?
मैं कह रहा हूँ तुमसे जाओ। अरे छोड़ो यार, तुम क्या हो?
तुम क्या हो?
तुम कद्दू हो क्या हो?
क्या हो तुम? कद्दू हो, तुम कद्दू हो।
तुम क्या हो? तुम कुछ नहीं हो, कुछ नहीं हो तुम।
हाँ वहाँ की बात तुम उल्टे।
डाल लिया वीडियो, मना कर रहा हूँ, डाल लिया नाम से डाल लिया हूँ, डाल लिया वीडियो।
अरे मैं कह रहा हूँ मुस्तफा भाई खामा नेता कर देंगे, दो मिनट में काम में घुस जाओ।
अरे चल छोड़ यार, तू क्या कर रहा है यार, क्या बात कर रहा है
अरे यार तो तुम डालनी रोज क्या तो गाड़ी चल रही है यहाँ पर
तुम्हारी ये बात खत्म हो गई, हम कहते तुम्हारी बात खत्म हो गई, तो तुम ताव क्यों डाल रहे हो मुझ पे?
बस बस गाड़ी हमारी चल रही है।
तो भाई ये तरीका मोबाइल लेके फिरे और फिर हिलाए फिर रहे हो तुम बताओ
तुम्हारे के काम थोड़ी
क्या हो
ये तो
यार तुम नेता आदमी हो।
गया तो यही काम है हमारा, हमारा, हमारा यही काम है,
अरे यार हमारे सुनो,
क्या काम है क्या नहीं है?
हमारा यही काम है, यही काम है हमारा जो हम कर रहे हैं। हमें काम मत समझाओ, बात ये कहो कि हमारी गाड़ी की बात खत्म हो गई, बात खत्म हो गई।
अरे मेरी गाड़ी है मुस्तफा भाई। हाँ।
मैं रामपुर जिला पंचायत का सदस्य घाटमपुर, तोपखाना, पिरानपुर, सैदनगर ब्लॉक से निर्वाचित हुआ था और यहाँ की जनता के लिए मैं काम करता रहता हूँ। रात लगभग दस बजे मैं क्षेत्र से आ रहा था तो वहाँ पर दर्जनों डंपर अवैध खनन कर मिट्टी भर के लेकर आ रहे थे। मैं हजरतपुर में रुका तो वहाँ लोगों ने शिकायत की कि इस तरह रोज़ डंपर चलते हैं, बहुत दिक्कत होती है, बच्चों को पढ़ाई में दिक्कत आ रही है, धूल उड़ रही है। वैसे तो ये खनन का काम लगभग कई साल से चल रहा है वहाँ पे, लेकिन हम लोग कभी कोई आपत्ति नहीं उठाते हैं, क्योंकि जब प्रशासन और पुलिस मिली हुई है तो उसमें कोई कार्रवाई भी नहीं होती है। लेकिन रात हमने जो है, चूँकि एक अभियान माननीय मुख्यमंत्री जी ने चला रखा है अवैध खनन के ख़िलाफ़, डीएम साहब भी बहुत कोशिश कर रहे हैं, अधिकारी कोशिश कर रहे हैं, इसी नाते हमने रात एक वीडियो बनाकर डीएम साहब के पास भेजी थी और वो वीडियो जो है शायद एसडीएम साहब के पास भेजी गई। एसडीएम साहब ने पता नहीं किसको भेजी, खैर वो जानकारी जो खनन के धंधेबाज थे उनको मालूम चल गया। मैं जब फूलों वाली बगिया से हजरतपुर तक आया तो वहाँ से आने में लगभग पंद्रह बीस मिनट लगे होंगे। तो अधिकारी तो कोई मौके पर नहीं पहुँचा, लेकिन खनन धंधेबाज मौके पर आ गए। उन्होंने गंदी गंदी गालियाँ बकना शुरू कर दी, बदतमीजी शुरू कर दी। खैर वहाँ जिम्मेदार लोग चूँकि क्षेत्र के थे, सब लोग इकट्ठे हो गए और किसी तरीके से उन्होंने मुझे बचाया। लेकिन उनकी जो हरकत थी, जिस अंदाज में वो बात कर रहे थे, वो मेरी हत्या कराना चाहते थे।
या जो वीडियो आपने दी है, आप कह रहे हैं कि आपने डीएम को वीडियो दी और वो वीडियो कहाँ से लीक हुई, तो क्या आप प्रशासन पर आरोप लगा रहे हैं?
नहीं, प्रशासन पर आरोप लगाना तो गलत ही है मेरा, लेकिन यह है कि वीडियो चूँकि एसडीएम साहब के पास गई थी तो हो सकता है एसडीएम साहब ने उसके वेरिफिकेशन के लिए गांव में किसी को भेजी हो, या हो सकता है किसी लेखपाल को भेजी हो, तो उन्होंने वो video viral कर दी होगी। चूँकि एसडीएम साहब भी रात जानकारी मिली, मौके पहुँचे थे, लेकिन जब तक वहाँ मौके पहुँचे जेसीबी मशीन और जो डंपर थे वहाँ से भाग चुके थे।
तो एसडीएम ने, एसडीएम साहब ने आपसे क्या बोला जब आपने शिकायत की?
एसडीएम साहब ने ये बताया कि <clears throat> इन लोगों ने परमिशन तो ले रखी है, लेकिन रात में किसी भी तरह के अवैध खनन पर रोक है। तो मैंने कहा कि कोई बात नहीं, हमें खनन करने से भी रोक परेशानी नहीं है, लेकिन रात में अवैध खनन कर रहे हैं, एक एक साथ बीस बीस पच्चीस पच्चीस डंपर चल रहे हैं, और जो इन्होंने परमिशन ली है वो नदी की तलहटी में ली है, वहाँ पर नदी बहती है। आप मौके पर जाके देख सकते हैं कि किस तरीके से वहाँ पर अवैध खनन किया गया है, और कोई भी कानून या कोई भी खनन की नियमावली ये नहीं है कि वहाँ से परमिशन दी जाए।
अच्छा, आपका कहना है ये जो परमिशन इनके पास है या नहीं है, इस खनन को आप अवैध खनन मान रहे हैं?
नहीं, चूँकि एसडीएम साहब ने कहा कि इनके पास परमिशन थी, हमने दो तीन दिन पहले इनको रोक दिया था काम करने के लिए, मैं फिर फ़ोन करता हूँ और जो है इनको काम करने मना कर देता हूँ। तो जाहिर सी बात है कि एसडीएम साहब को लोगों ने गुमराह किया होगा कि साहब इन पर परमिशन है, जबकि जहाँ से वो खनन कर रहे हैं वहाँ की परमिशन नहीं है।
तो अब क्या अब, अब आपको अपनी जान का खतरा है?
नहीं, रात जिस तरह से उन्होंने बदतमीजी की और जिस तरह से मुझसे बातचीत की, चूँकि मैं भी एक जनप्रतिनिधि हूँ और रात दिन अपने क्षेत्र में घूमता रहता हूँ, और जिस तरह से उन्होंने धमकाया तो उससे यही महसूस होता है कि मेरी हत्या करना चाहते हैं वो, क्योंकि उनका रात जो अंदाज़ था, रात उनका जो अंदाज़ था वो यही था कि अगर वहाँ लोग नहीं होते तो वो मुझे मार देते।
कौन कौन लोग हैं वो?
वो खनन के धंधेबाज हैं, फील्डर्स हैं। जब आप रात में गाड़ी लेके जाएंगे तो आपको खुद दिखाई दे जाएंगे, जगह जगह वो लोग खड़े रहते हैं।
किस रोड पर खनन हो रहा है?
ये रामपुर तोपखाना गेट से हजरतपुर होते हुए रामपुर सैदनगर बंजरिया को रास्ता जाता है। और पिछले दिनों जब बाढ़ आई थी, चूँकि बाढ़ अफेक्टेड एरिया है और बाढ़ अफेक्टेड एरिया में इस तरह के खनन पर तो वैसे भी रोक लगनी चाहिए, क्योंकि सड़कें टूटी पड़ी हैं, बच्चे स्कूल नहीं आ पा रहे हैं, बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
नमस्कार, मैं हूं रवि सक्सेना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा, और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आपसे कोई नए अपडेट छूट ना पाए। जी हाँ, आप ध्यान रखें, हमारे साथ जुड़े रहिएगा Ruhelkhand Samachar पर और ये बेल आइकन को जरूर दबाते रहिए।